हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं discuss the doctrine of ultra vires कि अल्ट्रा वायर्स का डॉक्ट्राइन के बारे में, और discuss the rule in case of Ashbury railway carriage and iron company versus Ritchie. इसका क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता, दोनों तरह से आ सकता है, आपको सेम ही आंसर लिखना है। The company is bound to act within the objects of the company. Company bound है अपने ऑब्जेक्ट्स के अंदर अंदर एक्ट करने के लिए। Doctrine of ultra vires restricts the powers of the company. जो Doctrineofultravires है ये कंपनी की पावर्स को रेस्ट्रिक्ट करता है, मतलब रोकता है एक तरीके से। That it can not go beyond the objects of the company, कि कंपनी अपनी पावर से ज़्यादा काम ना करे, मतलब जितने उनके पास उनके पास पावर्स हैं अपनी पावर्स के अंदर रहकर ही काम करें। अगर वो अपनी पावर से बाहर जाकर कोई काम करेंगी तो वो अल्ट्रा वायर्स माना जाएगा। If any objects done beyond the objects of the company, अगर कोई ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो कंपनी ने अपनी हदों के अंदर अपनी हदों को अपनी पावर्स को एक्स्ट्रा यूज़ करके किए हैं, जिसकी जिस चीज़ की उनके पास पावर नहीं थी उन्होंने फिर भी उस चीज़ का यूज़ करा है, तो वो अल्ट्रा वायर्स कहलाएगा। It can not be made valid even by consent of all the share holders. और जो भी उन्होंने ऑब्जेक्ट मतलब जो भी उन्होंने एक्ट करा है वो एक्ट चाहे सभी शेयर होल्डर्स के कंसेंट क्यों ना मिल जाए तो भी वो वैलिड नहीं माना जाएगा वो act. The leading case in this point is Ashbury railway carriage and iron company versus Ritchie. In this case memorandum of the company stated that, इस केस में कंपनी के मेमोरेंडम में ये लिखा था, company was establish to sell land on hire the railway carriages and wagons, all kinds of railway plants, to carry on business of mechanical engineers and general contracts. कि मतलब जो कंपनी है वो कंपनी इस्टेब्लिश की गई है सेल वगैरह करने के लिए, सामान को उधार पे देने के लिए, किराए पे देने के लिए। जैसे किराए पे क्या अगर सामान देंगे, रेलवे कैरेज वगैरह या वैगन्स वगैरह, डिब्बे जो होते हैं रेलवे के, या रेलवे के किसी भी तरीके के all type all types of all kinds of plants जो भी होते हैं रेलवे के, to carry on business of mechanical engineers and general contract, वो जनरल कॉन्ट्रैक्ट वगैरह कर सकती है कंपनी और मैकेनिकल इंजीनियर्स के साथ बिजनेस वगैरह कर सकती है। ये मेमोरेंडम में लिखा गया था कंपनी के। But the company entered into the contract with Ritchie, but company ने रिची के साथ कॉन्ट्रैक्ट एंटर कर लिया। A firm of railway contractors to finance the construction of railway live in Belgium line in Belgium. तो इसमें ये बताया कि जो फर्म थी रेलवे कॉन्ट्रैक्ट्स ने, रेलवे कॉन्ट्रैक्टर ने फाइनेंस कर दिया construction of railway line, railway line डालने के लिए बेल्जियम के अंदर। But the company committed the breach of contract, but company ने ब्रीच कर दिया कॉन्ट्रैक्ट को, तोड़ दिया, वॉयलेट कर दिया। Ritchie files the suit against the company, Ritchie ने फाइल कर सूट फाइल कर दिया कंपनी के against. But the court held that, but court ने ये डिसीजन दिया it was not within the objects of the company, ये कंपनी के ऑब्जेक्ट्स के बीच में नहीं आता। To lay down the railway line, कि रेलवे लाइन कंपनी के ऑब्जेक्ट्स के बीच में नहीं आता कि वो रेलवे लाइन बिछा सकते हैं कहीं पे। So it was beyond the objects of the company, तो इसे कंपनी के पावर्स जो उनके पास नहीं थी फिर भी उन्होंने ये काम किया, ये एक्ट किया, तो ये अल्ट्रा वायर्स माना गया है। सूट वाज डिसमिस, तो इस वजह से जो सूट है वो भी डिसमिस कर दिया गया है।
Consequences of ultra vires transactions कि अल्ट्रा वायर्स ट्रांजैक्शन जो भी होती हैं उसके मतलब लीगली कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या होंगे, क्या क्या प्रभाव होंगे उसके। There are the consequences of ultra vires act as follows. सबसे पहले पॉइंट तो हमारा injunction. If the company is going to do an act which is ultra vires, namely beyond the objects of the company, even single shareholder can file the suit for injunction to restrain the company from doing the act. तो इसमें बताया गया इंजंक्शन का मतलब कि किसी को किसी काम करने से रोकना, कि मतलब जो अपने वो गलत काम कर रहा था उसको सूट फाइल करके उस पर इंजंक्शन वगैरह फाइल करना, कि अगर कंपनी कोई गलत ऐसा काम करने जा रही है जो उसके ऑब्जेक्ट्स के अंदर नहीं है, अपनी पावर्स का मिसयूज़ कर रही है या अपनी पावर्स को लाइक जो उनके पास पावर्स नहीं है फिर भी वो काम करने जा रही है ऑब्जेक्ट से बाहर होकर, तो कोई एक शेयर होल्डर भी सूट फाइल करके इंजंक्शन के लिए कंपनी को उस काम करने वो एक्ट करने से रोक सकता है। Second point, directors may be held personally liable. Funds of, funds of company can only be utilized to carry out the business of, to carry out the objects of the company. जो कंपनी के फंड्स हैं वो जस्ट यूज़ इसलिए किए जाएंगे जो कंपनी के ऑब्जेक्ट्स हैं उन्हीं के लिए। Company can not use, use its funds on the objects which are ultra vires. Company ultra vires acts पे अपने फंड्स वगैरह नहीं यूज़ कर सकती। If such thing happen, directors can be held personally liable. अगर ऐसा कुछ हुआ तो directors person, directors personally liable माने जाएंगे उस अमाउंट के लिए। Case Sharp case. In this case directors of the company paid the dividend to the shareholders out of the capital of the company instead of the profits of the company. Directors were personally held personally liable. तो इसमें ये बताया गया है जो डिविडेंड होता है, डिविडेंड जो शेयर होल्डर्स को दिया जाना चाहिए वो हमेशा प्रॉफिट्स के अंदर से दिया जाता है, प्रॉफिट्स में से दिया जाता है, ना कि कैपिटल में से। तो जो डायरेक्टर्स हैं उन्होंने कैपिटल में से डिविडेंड प्रोवाइड कर दिया शेयर होल्डर्स को, तो इस वजह से जो भी अमाउंट थी उसके लिए डायरेक्टर्स खुद पर्सनली लाइबल माने जाएंगे। Breach of warranty. If the director exceeds their powers they can be held liable personally. तो इसमें ये बताया गया अगर डायरेक्टर ने अपनी पावर्स वगैरह एक्सीड करी, जितनी उनके पास पावर नहीं थी उससे ज़्यादा उन्होंने पावर्स यूज़ करी, तो वो पर्सनली लाइबल माने जाएंगे। If any contract makes beyond such power that is void. अगर उन्होंने पावर अपनी ज़्यादा यूज़ करके कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया तो कॉन्ट्रैक्ट वो वॉइड माना जाएगा, मतलब गलत माना जाएगा, वॉइड अब इनिशियो, स्टार्टिंग से ही गलत। Case Weeks versus Profit. In this case railway company floated the debentures beyond the authorised borrowing powers. A offered a loan of 500 pounds on the basis of advertisement. Company accepted it and issued in favor of A the debentures. The loan was ultra vires and directors were personally held liable. तो इसमें यह बताया गया है इस केस में कि जो ये रेलवे कंपनी है उन्होंने डिबेंचर्स वगैरह अथराइज करे बोरिंग पावर्स यूज़ करके जो उनके पास नहीं थी। A offered a loan of 500 pounds on the basis of advertisement. A ने लोन ऑफर किया 500 पाउंड्स का एडवर्टाइजमेंट के बेसिस पे और कंपनी ने उसको एक्सेप्ट कर लिया और उसको ए को डिबेंचर्स इशू कर दिए। और जो कंपनी ने किया लोन वगैरह, लोन जो उन्होंने लिया है वो एक तरीके से अल्ट्रा वायर्स माना जाएगा, because directors उसके लिए पर्सनली है, पर्सनली लाइबल माने जाएंगे बिकॉज उनके पास उस चीज़ की पावर नहीं थी।
Property acquired through ultra vires dealings. Where company's money has been utilized in ultra vires dealings in order to acquire certain property, company has a right over that property. इसमें ये बताया गया अगर कंपनी ने अपनी पावर्स यूज़ करी, जितनी उनके पास पावर नहीं थी उन्होंने फिर भी यूज़ करी, उन्होंने अपनी मनी जो कंपनी की थी, कंपनी के फंड्स, वो किसी ऐसे डीलिंग, ऐसी प्रॉपर्टी को लेने के लिए यूटिलाइज कर दिए जो अल्ट्रा वायर्स थी, तो कंपनी का उस प्रॉपर्टी पर राइट माना जाएगा। Ultra vires contracts, any contract beyond the objects of the company is ultra vires. ऐसा कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो कंपनी के ऑब्जेक्ट्स के बाहर से है वो अल्ट्रा वायर्स माना जाएगा, and not binding on the company, और कंपनी पे बाइंडिंग नहीं माना जाएगा। It was discussed in the Ashbury case, तो ये हमने एशबरी केस में डिस्कशन करी थी इसके बारे में। Liability for ultra vires acts under the law of torts. There is no certainty as to the extent to which company may be held liable resulting the damages out of the ultra vires acts. But the law which is today, company is liable for the tort if it is shown that the tort has been committed by its servant in the course of employment of the company. तो इसमें ये बताया गया है कि जो कंपनी है, कंपनी अगर कोई भी डैमेज वगैरह होती है कंपनी की वजह से, अल्ट्रा वायर्स एक्ट करने की वजह से, तो वो पर्सनली हेल्ड लाइबल माने जाती है। बट इसमें ये बताया गया है आज के लॉ के अकॉर्डिंग जो कंपनी है, कंपनी तब भी लाइबल मानी जाएगी जब कंपनी के सर्वेंट ने in the course of employment की, मतलब जॉब के टाइमिंग पे, जैसे टेन टू सिक्स होती है, मॉर्निंग के दस बजे से लेकर शाम के छः बजे तक जॉब की टाइमिंग होती है एम्प्लॉयमेंट की, तो उस कोर उस टाइमिंग के अंदर अंदर अपने एम्प्लॉयमेंट कोर्स के अंदर अगर कोई काम किया जो अल्ट्रा वायर्स है तो कंपनी उसके लिए लाइबल मानी जाएगी। Exceptions to the doctrine of ultra vires. अब हम एक्सेप्शंस के बारे में बात कर रहे हैं कि अल्ट्रा वायर्स एक्ट क्या क्या एक्सेप्शंस हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें अल्ट्रा वायर्स एक्ट में नहीं इंक्लूड होंगी। An act which is intra vires in the company, ऐसा कोई एक्ट जो कंपनी के इंट्रा वायर्स है, जो ऑब्जेक्ट्स के बीच में है या but outside the authority of the directors, but directors को उस, उस काम की अथॉरिटी नहीं है। It can be ratified by the share holders, वो शेयर होल्डर्स के दोबारा से दो, मतलब उन, वो उनकी हेल्प से सही की जा सकती है, रेटिफाई किया जा सकता है, उनको करेक्ट किया जा सकता है। It was so decided in the case of Rajendra Nath versus Shailendra Nath. ये राजेंद्र नाथ वर्सेस शैलेंद्र नाथ के केस में डिसाइड हुआ था ये बात। If an act is intra vires in the company, अगर कोई ऐसा एक्ट जो कंपनी का इंट्रा वायर्स है, ऑब्जेक्ट्स के अंदर है, but done in the irregular manner, but उन्होंने सही वे से नहीं किया, it may be validated by the consent of share holders, but वो बाकी शेयर होल्डर्स के कंसेंट के सही माना जाएगा। It was so decided in the case of Parker versus Reading, ये पार्कर वर्सेस रीडिंग के केस में ये डिसाइड हुआ था। If the company has acquired any property through an investment which is ultra vires, अगर कंपनी ने कोई प्रॉपर्टी ली है इन्वेस्टमेंट वगैरह जो उनके पास थी उससे, और वो अल्ट्रा वायर्स एक्ट था उनका कंपनी का, company had got the right to secure that property, तो कंपनी के पास ये राइट होगा कि वो अपनी प्रॉपर्टी को सिक्योर कर सकते हैं जहाँ पे उन्होंने अपने फंड्स यूज़ किए हैं जिस प्रॉपर्टी को लेने के लिए।
There are certain acts under the company law which although not expressly stated in the memorandum, ऐसे कई एक्ट्स होते हैं जो companylaw में जो मेमोरेंडम में एक्सप्रेसली मतलब रिटर्न में नहीं होते हैं, but are impliedly within the authority of the company, but वो कंपनी को अथॉरिटी देते हैं कि वो ऐसे एक्ट्स कर सकती हैं company. They are not considered to be ultra vires, तो वो एक्ट्स अल्ट्रा वायर्स के अंदर काउंट नहीं माने जाएंगे। For example business company can raise its capital by borrowing, तो जो बिजनेस कंपनी होती है, कंपनीज होती है जो अपना बिजनेस वगैरह करना चाहती हैं, वो अपनी बोरिंग वगैरह मतलब लोन वगैरह लेके अपनी कैपिटल रेज कर सकती हैं। If an act of the company is ultra vires, namely out of the articles of the company, अगर कंपनी ने कोई ऐसा एक्ट किया जो अल्ट्रा वायर्स एक्ट है, जो आर्टिकल्स के अंदर नहीं आता, मतलब ऑब्जेक्ट्स के अंदर नहीं आता या आर्टिकल्स के अंदर नहीं आता, तो company can alter the articles in order to validate the act. तो कंपनी अपने आर्टिकल्स को अल्टर कर सकती है, चेंज कर सकती है, उनमें डिफरेंस वगैरह ला सकती है पहले के और अभी के मुकाबले, ताकि जो उन्होंने एक्ट किया है उस एक्ट को वैलिडेट किया जाए, मतलब वैलिड बनाया जाए। Okay, thank you.